ये गाई स्वकत है आपका हमारी यूटुब चनल में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Android से iPhone में और iPhone से Android में डाटा किस तरीके से ट्रांसफर करेंगे तो दोस्तो इस वीडियो को पूरे अंट तक जो देखते रहे हैं तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो कि प्लेश्टोर पर एंड एप श्टोर पर दौनों पर अवेलेवल है और किस तरीके से आप डाटा को ट्रांसफर करेंगे फुल इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तो एक बात और मैं आपको बता दूँ अभी मेरे पास iPhone अवेलेवल करने के बाद आपको जपया एप यह सर्च कर दिना है जैसे आप सर्च करेंगे तो यह एप्लिकेशन देखने के लिए मिलेगी इसको आपको इंस्टॉल करने के बाद आपको इसी ओपन करने लिए अब माली जी यह जो अभी आप स्क्रीन देख रहे हैं यह एंड्रोइड क स्क्रीन है और एंड्रोइड की स्क्रीन है और इस स्क्रीन से मुझे एपल मोवैल में यानि आईफॉन में ट्रांसवर करना है डाटा तो सबसे पहले तो माली जी यह एंड्रोइड की स्क्रीन है अभी माली जी यह एंड्रोइड की स्क्रीन है और मैंने एंड्रोइड पर य यह application open करंदेंगे बाद हम मुझे क्या करना है android से अइफान में डाटा transfer करना है तो यह अभी android की MARK मैं क्या करूंगा एक फोटो को select कर लेता हूं जैसे कि यहाँ पे मैं एक फोटो को select करूंगा जैसे कि यह photo है यां पे मैं इस photo को select करूंगा और याँ पर मैं पर इसे सेलेक्ट कर लिना है तो मैं यहां पर सेलेक्ट कर लिता हूँ तो फिलाल मैं photos को select कर लिता हूं यहाँ पे फोटो को तीन फोटो को select कर लिया अब यहाँ पे मैं एंडुरेड में तीन फोटो को select किया है अब मैं क्या करूँगा iPhone में बेजूँगा तो मैं share पर click करूँगा share पर क्लिक करूँगा तो वैसे ही मेरे सामने QR कोड आ जाएगा अब यह QR कोड यहां तक हम पहुंच चुके हैं Android में अब मैं इस application को cut कर देता हूँ अब मान लीजी यह screen iPhone की है iPhone में मैंने इस application को open कर लिया अप्लिकेशन को open करने के रएद यहाँ पर मैं क्या करूंगा इसको skip कर देता हूँ जो Android का अभी मैंने बताया Android का जो अभी scanner आया था उसको यहां से इस scanner से scan करना है जो code आया था अभी Android का वो अलग mobile था और यह अभी iPhone है तो iPhone से हम Android में scan कर देंगे जैसे ही हम scan करेंगे वैसे ही हम connect हो जाएंगे Android से iPhone में and iPhone से Android में अब दूस्तों इस जरिये से आप यह जो तरीका मैंने आपको बताया अब मान लीजिए जैसे कि यह iPhone है और iPhone से अगर मुझे Android में भीज़ना है तो वही प्रोसेसर सेम टूसेम यहां से मैं फोटोज को सेलेक्ट करूँगा और सेंड पर क्लिक करूँगा यह मेरा iPhone आ चुका है अभी यह अभी आप जो देख रहे हैं वो iPhone की स्क्रीन है अब मैं क्या करूँगा अगर मुझे iPhone से Android में चाहिए अभी iPhone की स्क्रीन में यह code आ ठीक है अब जाएंगे Android में Android में आने के बाद यहां पर आपको क्या करना है नीचे इस वाल आइकन पर क्लिक कर दिना है यहां प का जो मुगाल है वो iPhone से connect हो जाएगा और data transfer हो जाएगा तो दोस्तो इस application की मदद से आप Android to iPhone and iPhone to Android data transfer कर सकते हैं दोस्तो अभी आपको सायद नहीं समझ माया हो लेकिन मैंने full courses किया कि आपको सही से समझ आ गया हो तो फिलाल अभी iPhone available नहीं है तो इस वज़े से मैंने आपको इसी screen पर दोनों चीज बता दी है तो दोस्तो अगर वीडियो चलगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे और आप समझी गई होंगे दोस्तो अगर आप practically इसको करेंगे अभी अभी आप करेंगे ये वीडियो देखने के बाद तो आप आसानी से ये कर पाएंगे और आ पाफी सारा लगेगा तो दोस्तो मैंने आपको पूरी कोसस करी समझाने की कि आप सही से समझ गई होंगे तो दोस्तो अगर वीडियो चलगती है तो उस वीडियो को लाइक कर दीजी चैनल को सब्सक्राब कर दीजी मिलते हैं ऐसी हम लोग टेस्ट वीडियो के साथ